वन परसेंट तो देना पड़ेगा ये, ठीक है। चलिए देखिएगा, आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में हम आगे नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करेंगे देखिए। अब हम जाते हैं कि जीएसटी का प्रोसीडिंग कैसे होती है, तरीका क्या होता है, देखो। एक मिनट, देखो। जीएसटी कैसे इंप्लीमेंट कर, करा जाता है, कैसे चलता है। मान लीजिए आपका बिज़नेस है ये, ठीक है, आपका जो बिज़नेस है आप यहाँ पर हो, ठीक है। आप बिज़नेस करोगे जीएसटी में तो पहले सब पहले परचेज करोगे तभी तो सेल करोगे, है ना। आपने इस बंदे से परचेज करा कोई सामान, तो कितने का सामान खरीदा आपने, कोई गुड्स परचेज करा एक लाख का, इसने इस पे जीएसटी लगाया फाइव परसेंट, तो कितना फाइव थाउज़ेंड जीएसटी लगाया, ठीक है, एक लाख पाँच हजार का जीएसटी लग गया। मैं इसे अगर मैं अपनी बात करता हूँ, ये मैं हूँ, तो अगर मैं पेमेंट इसे पेमेंट इसे करूँगा तो कितनी पेमेंट करूँगा, एक लाख पाँच हजार, जिसमें से ये एक लाख रुपए तो अपनी पॉकेट में रख लेगा, और ये पाँच हजार रुपए से किसे जमा करने, गवर्नमेंट को। क्लियर है? दिए मैंने है, बर्डन मेरे पर आया, लेकिन जमा इसने करा। ये टैक्स इसने फिर क्या करा, अब मैं इसे सेल भी तो करूँगा, तो मैंने इसे सेल इस पर्सन को कर दिया, तो मेरे को तो ये देखो मैंने सेम चीज आगे देखो, मेरे लिए खर्चा कितना है, एक लाख पाँच हजार है, एक लाख है, एक लाख, क्योंकि पाँच हजार का बर्डन तो मैं आगे शिफ्ट करूँगा ही। मैंने इस पे पचास हजार रुपए जोड़े अपने प्रॉफिट के, और इसकी कीमत कितनी कर दी, डेढ़ लाख। मैंने इस पे जीएसटी चार्ज करा फाइव परसेंट, तो कितना आया, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो देखो मैंने इस पर्सन से जब जीएसटी चार्ज करा तो खाली इस पचास हजार रुपए भी नहीं करा, उस एक लाख रुपए भी करा जिसपे मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। टोटल टैक्स किसने दिया, इस पर्सन ने दिया, तो वो बर्डन भी शिफ्ट हो गया ना इसके ऊपर भी, एक लाख का टैक्स का बर्डन भी इसके ऊपर हो गया ना, है ना। तो इसने मुझे कितने पैसे दे गए, five one lakh one lakh fifty seven thousand. तो ये मुझे पेमेंट कितनी करेगा, one lakh fifty seven thousand five hundred, right. जिसमें से डेढ़ लाख रुपए तो मेरी जेब की पॉकेट है, और ये मुझे कहाँ जमा करना है, गवर्नमेंट को। लेकिन इस अमाउंट का जब मैं जमा करने जा रहा था तो मैं बोल रहा था इस अमाउंट की जो डेढ़ लाख रुपए की एक लाख की अमाउंट का जो टैक्स है वो तो गवर्नमेंट को पहुँच चुका है, नहीं पहुँच चुका है। पाँच हजार रुपए इसने जमा कर दिया ना, एक एक बार जो टैक्स जमा हो चुका है वैल्यू की पे, तो उस पर बार बार कोई ना जमा होगा गवर्नमेंट को। तो इसमें से जो साढ़े सात हजार रुपए का जो बर्डन मैंने उठाया था वो मैं क्या करूँगा, अपनी जेब में निकाल के बाहर रखूँगा। मैं गवर्नमेंट को बोलूँगा सर ये तो मैं रखूँगा, गवर्नमेंट के लिए बिल्कुल ऐसे ही करना है आपको। गवर्नमेंट के लिए टैक्स पेबल करने के लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको ही समझना पड़ेगा। आप इसे कहलाओगे, इसे क्या कहोगे, इनपुट। क्या कहोगे, क्योंकि आपका खर्चा नहीं है ना, एक लाख पचास पांच हजार रुपये खर्चा नहीं हुआ हमारा। मेरे लिए देखा जाए तो ये खर्चा नहीं है ना, ये तो मेरे लिए एसेट है भाई, मेरा पैसा जमा है गवर्नमेंट के पास, जब मैं आगे रिकवर करूँगा तो मुझे उसका बेनिफिट मिल जाएगा। ये मेरे लिए क्या है, आउटपुट लाइबिलिटी है।
ये मुझे जमा करना है ना। तो जब मैं जीएसटी पेबल निकालूँगा, क्या निकालूँगा, तो कैसे निकलेगा? अपने आउटपुट में से, लाइबिलिटी में से जो आपके पास एसेट रखी हुई है, जितना आपने टैक्स दिया उससे क्या कर दो, माइनस कर दो। तो आपने सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रिकवर किया और कितने, पाँच हजार रुपये आप ऑलरेडी दे चुके हो, तो उसे हटाओ, पच्चीस सौ रुपये गवर्नमेंट को जमा कर दो। ठीक है, साढ़े सात हजार में से पाँच हजार रुपये आपने माइनस करे और उसमें से क्या बचा आपका, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ रुपये गवर्नमेंट को जमा कर दो। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से पाँच हजार रुपये माइनस करें, क्यों? क्योंकि आपने वो अपनी जेब से दे रखे थे। पूरा बर्डन किसने जमा करा? गवर्नमेंट को तो टोटल इस डेढ़ लाख रुपए की कीमत, कीमत पे कितना टैक्स जमा होना चाहिए? साढ़े सात होना चाहिए ना, और वही जमा हो रहा है। पाँच हजार रुपये इस जगह पे हो गया था, ढाई हजार रुपये इस जगह पे हो गया। करेक्ट है ना? मेरे पास है ना, अगर मैं साढ़े सात हजार रुपये यहाँ पे मैं ही जमा कर दूँगा पूरे, तो गवर्नमेंट को तो पचास पाँच हजार रुपये यहाँ मिल गए थे, पाँच हजार रुपये एक्स्ट्रा और मिल गए इस जगह पे, तो एक ही वैल्यू पे कई बार टैक्स जाता रहेगा गवर्नमेंट को। मेरी बात समझ आ रही? तो इसी का फायदा मिलता है कि पीछे देख करके टैक्स मिल जाता है। ठीक है, इस तरीके का फ्लो चलेगा आपके बिजनेस में। जब हम काम सीखेंगे, अभी जब हम एंट्रीज वगैरह करेंगे तो उसमें यही चीजें सीखने के लिए मिलेंगी। समझ में आ गया क्या नहीं आया? इसमें ये समझने पहले ये समझो कि देखो बिजनेस जब हम करेंगे तो उसमें परचेज करेंगे, तो जो टैक्स हम पे करेंगे तो वो हमारा इनपुट होगा। इनपुट हम इसलिए नाम दे रहे हैं इसे क्योंकि जब गुड्स इनपुट हो रहा है तो उस पर टैक्स दे रहे हैं, और वो हमारी लाइबिलिटी नहीं है, वो हमारी क्या है, एसेट है, क्योंकि वो हम-, हमारे जेब से जाना नहीं है, वो हमारे पास अभी मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा उसका, वो हम आगे शिफ्ट कर लेंगे, कस्टमर से ले लेंगे और उसे अपने पॉकेट में रख लेंगे। तो ये हमारी सबसे पांच हजार रुपये जमा है गवर्नमेंट के पास। जब हम इससे सेल कर रहे हैं तो साढ़े सात हजार हमने रिकवर करे और साढ़े सात हजार में जो हमारी जेब का पैसा था उसे हमने हटाया और उस गवर्नमेंट को पैसे कर दिया पच्चीस सौ रुपए जो एक्स्ट्रा मैंने कमाए। पा-, पचास हजार रुपए कमाए ना मैंने, तो पचास हजार का अगर पांच परसेंट निकालते हो तो कितना आता है, पच्चीस सौ ही तो आता है। पच्चीस सौ रुपए आप जमा करोगे गवर्नमेंट को, जो एडिशनल अमाउंट है वही तो आया अमाउंट यहाँ पे भी, वही हमने जमा करा। ठीक है, तो ये तो आपका इंप्लीमेंटेशन था। अब इसके बारे में नेक्स्ट देखते हैं कि जीएसटी होता कितने तरीके का है। ठीक है, जीएसटी कितने तरीके का होगा, देखो टाइप्स ऑफ जीएसटी। जीएसटी किस चीज पे लगता है पहले तो ये ध्यान दो। जीएसटी लगता है सप्लाई पे, अभी मत बोलना सेल पे लगता है, अधिकतर बोलते हैं सेल पे लगता है। तो अगर सेल पे लगता है तो मुझे बताओ कि अगर, अगर सेल पे लगता है जीएसटी, तो अगर मान लीजिए मैंने कोई गुड्स किसी को गिफ्ट कर दिया, क्या कर दिया भाई, अपने भाई को बोल दिया मैंने, मैंने अपने भाई को क्या दे दिया, एक लैप, मेरे मोबाइल की शॉप थी, मैंने मोबाइल गिफ्ट कर दिया, तो क्या उस पर जीएसटी नहीं लगेगा?
लगना तो नहीं चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट कैसे, गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा कि इसने सही में गिफ्ट में दिया या किसी को कैश में बेच दिया और आप गिफ्ट में दिखा रहा है, किसी को कैश में बेच दिया हो क्या पता, और बोल रहा हूँ मैं कि किसको, किसमें दिखा रहा है, कैश में, कैश में बेच करके दिखा रहा है गिफ्ट, राइट। अब मान लीजिए सेल की बात होती तो अगर मैंने किसी को अपना मोबाइल दे दिया, मोबाइल अपनी शॉप का, और किसी ने प्रिंटर उठा लिया, एक्सचेंज कर लिया, तो ये तो एक्सचेंज हो गया, सेल तो नहीं है, तो इसमें जीएसटी लगेगा नहीं लगना चाहिए। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ना एक बड़ी डेफिनेशन दे दी, क्योंकि लोग बाग इसको पकड़ के छोड़ हो सकते थे कि सेल पे है तो सेल पे लगेगा, बाकी एक्टिविटीज इन्वॉल्व कर लेते। तो उन्होंने कहा कि जब भी गुड्स सप्लाई होंगे, सप्लाई की एक अलग डेफिनेशन दी कि सप्लाई मतलब जिसमें जो चीज, जब भी आप कोई, कोई भी गुड्स या सर्विसेज किसी को दे रहे हो और उसमें कोई कंसिडरेशन मिल रहा है, कोई भी कंसिडरेशन मिल रहा है और वो आपकी बिजनेस एक्टिविटी का पार्ट है, ये सारी पूरी डेफिनेशन लिखी हुई है, वर्ड टू वर्ड लिखी हुई, तो वो सप्लाई कहलाएगी और वो एक्टिविटी जो कर रहा है उस पर वो जीएसटी लगा के बेचेगा। अगर कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज किसी को भी दिया जा रहा है जिसपे कुछ कंसिडरेशन मिल रही है और वो आपकी बिजनेस एक्टिविटी का पार्ट है, तो उस पर जीएसटी लगेगा। अभी हम वो नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम बाद में देखेंगे सप्लाई की डेफिनेशन वो सेकेंड सेक्शन बाय सेक्शन पढ़ेंगे। अभी हम पढ़ रहे हैं कि सप्लाई अगर हम कर रहे हैं तो सप्लाई कितने तरीके की होगी? अब दो तरीके की, एक विद इन स्टेट सप्लाई होगी, ठीक है, जिसे बोलेंगे हम इंट्रा स्टेट सप्लाई। एक होगी हमारी आउटसाइड स्टेट, जिसे बोलेंगे हम इंटर स्टेट, ठीक है। इंटर स्टेट सप्लाई होती है तो गवर्नमेंट बोल रही है हमें दो हिस्सों में टैक्स देना, एक सीजीएसटी के रूप में और एक एसजीएसटी का। अगर आप विद इन स्टेट सामान बेचते हो तो जब कलेक्ट करोगे ना सामने वाले से तो बोल के देना, बिल में दिखाना कि सीजीएसटी इतना, एसजीएसटी इतना बना, और वो कैसे डिवाइड होगा, वो प्रोपोर्शन कुछ भी हो सकता है, लेकिन अभी क्या है, इक्वल है, ढाई परसेंट ये, ढाई परसेंट ये। अगर बारह परसेंट रिकवर कर रहे हो तो छह ये और सिक्स ये, अगर अट्ठारह कर रहे हो तो नौ और नौ, अट्ठाईस कर रहे हो तो फोर्टीन फोर्टीन। लेकिन अगर आप बाहर सामान बेच रहे हो तो क्या लगेगा, आईजीएसटी, आईजीएसटी लगेगा। क्लियर है? आईजीएसटी में आई क्या है, integrated goods and services tax, integrated goods and services tax, integrated goods and services tax, ठीक है ना। और सीजीएसटी में तो सेंट्रल पता ही है, स्टेट पता ही है, करेक्ट है। इसमें एक लास्ट चीज बची है, उसे भी कवर अप कर लेते हैं, फिर उसके बाद ये फ्री हो जाएगा, फिर उसके बाद हम लोग इसमें प्रैक्टिकल पार्ट में पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट पार्ट इसमें बचा है रिटर्न्स का। गवर्नमेंट कह रही है कि जब आप रिटर्न्स फाइल करने का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट को ये बताना कि जो आपने, भाई गवर्नमेंट ये बोल रही है कि आप ये बोल रहे हो कि परचेज इतना करा, सेल इतना करा, इतना इनपुट इतना आउटपुट और इतना हम जमा कर रहे हैं, तो ये आप मुझे जो पच्चीस सौ रुपए जमा कर रहे हो, जैसे इस वाले केस में था ना पच्चीस सौ रुपए जमा हो रहे थे, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ये आ रहे थे ना ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, तो गवर्नमेंट कह रही है जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो, हो रहे हैं ना, ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड कैसा आया? ये मुझे बताओ। आप तो पच्चीस सौ रुपए जमा कर रहे हो, लेकिन पच्चीस सौ रुपए आप मत मुझे बताओ, ये मैं बताऊँगा आपको, ठीक है? तो उसके लिए कहा गया कि आप उसके लिए ना रिटर्न फ़ाइल करो। क्या करो? रिटर्न फ़ाइल करो। तो रिटर्न फ़ाइल करने के लिए बोला, गवर्नमेंट कह रही है कि अगर अप्रैल की बात है, अप्रैल में जो भी आपने सेल परचेज करी उसकी डिटेल आप कब बताओगे? मई में, ठीक है ना? कौन सी डेट से पहले पहले? टेन से, दस से पहले पहले आप क्या भेज दो? सेल की डिटेल भेज दो, जिसे बोलते हैं हम आउटवर्ड सप्लाई, ठीक है? सेल की डिटेल बता दो आप दस तारीख से पहले पहले। गवर्नमेंट ऐसे भी बोल सकती थी अपना भेज दो, नहीं, गवर्नमेंट ने बोला एक फॉर्मेट दे रहे हैं उसमें फिलअप करके भेज दो। अब अपने अपने हिसाब से भेजने लगे, कोई तो एक्सेल में बना के देगा, कोई वर्ड में बना के देगा, कोई पीडीएफ की फ़ाइल भेज देगा, हमारे लिए तो रीड करना मुश्किल हो जाएगा। गवर्नमेंट ने एक फॉर्मेट बना के दे दिया जीएसटीआर वन, जीएसटीआर वन के रूप में बना के भेज दो। जीएसटीआर वन उस फॉर्म का नाम है, उसमें डिटेल भर के हमें भी भेज दो। दस से लेकर के पंद्रह तारीख तक आपको टाइम मिलेगा। पंद्रह तारीख तक आप परचेज की डिटेल भी भेज दो, जिसे बोलेंगे हम इनवर्ड, इनवर्ड सप्लाई, जिसे हम क्या बोलेंगे? परचेज। इसके लिए फॉर्म क्या दिया? GSTR two B, two B क्या देंगे? टू बी। अब गवर्नमेंट को देखो इन आउटपुट भी पता चल गया और गवर्नमेंट को इनपुट भी पता चल गया। क्या हमें बताने, अब गवर्नमेंट हमें बताएगी ना कि कितना टैक्स बन रहा है आपका। फिर गवर्नमेंट सोलह तारीख से लेकर बीस तारीख तक का टाइम देती है हमें टैक्स जमा करने का। और हो सकता है कि भी हो सकता है आउटवर्ड में आपने जब सेल की डिटेल बताई थी तो एक बिल दो बार बता दिया, गलत भी तो बता सकते हैं। तो आपके पास टाइम मौका मिलता है तीस तारीख में कंबाइंड डिटेल एक आती है आपके पास, कंबाइंड डिटेल, ठीक है ना। उस डिटेल में आप उसे करेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे बिल को करेक्ट नहीं करना, जो टोटल वैल्यू सेल की दिख रही होगी, टोटल इनवर्ड आ रहा होगा वो दिखेगा सिर्फ, क्योंकि उसमें हो सकता है ना टैक्स कम या ज्यादा हो जमा हो जाए। तो हम कह रहे हैं कि उसे ठीक कर लो, ठीक करने से और ठीक करने के बाद पहले टैक्स जमा करो। टैक्स जमा करते ही आप एक रिटर्न फाइल करोगे जिसको बोलेंगे थ्री बी। क्या करेंगे? थ्री बी, उसे कंफर्म करके तो आपको एक महीने की तीन रिटर्न फाइल करनी है। लेकिन अगर आपकी टर्नओवर डेढ़ करोड़ से कम है, वन पॉइंट फाइव सीआर से कम है, तो आप एक ऑप्शन ले सकते हो कि आप क्वार्टरली रिटर्न फाइल कर लो, चाहे आप रेगुलर डीलर क्यों ना हो। और अगर आप कंपोजिट डीलर हो तो आप क्या करोगे? क्वार्टरली रिटर्न फाइल ही करोगे। क्वार्टरली रिटर्न फाइल ही करना है किसको? कंपोजिट डीलर के लिए। रेगुलर के लिए हर महीने करना है, लेकिन अगर डेढ़ करोड़ से कम है, रेगुलर स्कीम ले रखी है, तो आप क्वार्टरली भी कर सकते हो, ऑप्शन है आपके पास। तो ये इन एंड ऑल जीएसटी के बारे में एक ब्रीफिंग थी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक है। इतना ज्ञान आपके पास होना चाहिए जब आप जीएसटी की इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं टैली में। तो अब हम टैली में जो इंप्लीमेंटेशन करेंगे इसका एंट्रीज प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। Thank you so much.